नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में रोजाना एक लाख कोरोना टेस्ट, सीएम हेमंत का निर्देश, पिकनिक स्थलों पर न हो अधिक भीड़। झारखंड में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को लेकर सीएम हेमंत सोरेन ने उच्च स्तरीय बैठक की। इस बैठक में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को लेकर चिंता जताई। साथ ही अधिकारियों से पिछले एक सप्ताह में कोरोना संक्रमण मामले में वृद्धि की अद्यतन जानकारी ली गई। मुख्यमंत्री ने नए साल को लेकर वाटरफॉल, पार्क, पिकनिक स्पॉट, मंदिर आदि जगहों पर कोविड 19 गाइडलाइन का सख्ती से पालन कराए जाने का निर्देश अधिकारियों को दिया। बता दें, मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देशित किया कि भीड़ भाड़ वाले सभी जगहों पर कोरोना टेस्ट ड्राइव चलाए। समीक्षा के क्रम में यह बात सामने आई कि हजारीबाग एवं बोकारो जिला में कोरोना जांच के आंकड़ों के अनुसार कम टेस्टिंग और ज़्यादा पॉजिटिव मामले आए हैं। इस पर मुख्यमंत्री ने कहा कि इन दोनों जिलों में कोविड 19 जांच में तेजी लाने एवं संक्रमण के प्रसार को फैलने से रोकने के लिए उचित कदम उठाए जाए। बैठक में मुख्यमंत्री को अवगत कराया गया कि अभी राज्य में हर दिन करीब पैंतीस हजार कोविड टेस्ट किए जा रहे हैं। बता दें, मुख्यमंत्री ने इस संबंध में अधिकारियों को निर्देशित किया कि विभाग ऐसी व्यवस्था जल्द बनाए जिससे हर दिन पचहत्तर हजार से लेकर एक लाख के बीच कोरोना टेस्ट हो। नौ वर्ष पर मौसम शुष्क और आसमान साफ। झारखंड में पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव समाप्त होते ही शुक्रवार से फिर से ठंड में बढ़ोतरी होने लगी। बता दें, पिछले 24 घंटे के अंदर न्यूनतम तापमान में दो से अढ़ाई डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की गई है। आने वाले तीन से चार दिनों में न्यूनतम तापमान फिर से तीन से चार डिग्री सेल्सियस तक गिरेगा। बता दें, न्यूनतम तापमान के सामान्य से कम होने की वजह से कंपकपी और बढ़ेगी। हालाँकि नौ वर्ष पर शनिवार को मौसम शुष्क और आसमान साफ रहने के साथ दिन में धूप खिली रहेगी। खिली धूप के बीच हिमालय क्षेत्र में उत्तर पश्चिम दिशा से बर्फीली हवा का बहाव शुरू होने से शुक्रवार को दिन में भी लोगों ने ठिठुरन महसूस किया। शाम होते ही ठंड में और वृद्धि हुई। देर शाम तक लोग जरूरी काम निपटाकर घर पहुंचने की जल्दी दिखे। मॉडल स्कूल में नामांकन के लिए शिक्षक बच्चों को करेंगे तैयार। राज्य के मॉडल स्कूलों में नामांकन के लिए शिक्षक बच्चों को विशेष तैयारी कराएँगे। इस संबंध में माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश दिया है। बता दें, पांचवी कक्षा के बच्चों की तैयारी शिक्षकों को करानी है। झारखंड एकेडमी काउंसिल की ओर से मॉडल स्कूलों में नामांकन के लिए परीक्षा फरवरी के अंत या मार्च में ली जाएगी। अप्रैल से नया सत्र शुरू होगा। उल्लेखनीय है कि राज्य में नवासी मॉडल स्कूल संचालित हैं, जिसमें छठी से बारहवीं तक की पढ़ाई अंग्रेजी माध्यम से होती है। बता दें, माध्यमिक शिक्षा निदेशक के निर्देश के अनुसार शिक्षकों को पांचवी कक्षा के पाँच से दस बच्चों का चयन कर उनकी विशेष तैयारी करानी है।
नशे में ड्राइविंग करते पकड़े गए तो वाहन होगा जब्त। महामारी कोरोना वायरस के संक्रमण के बढ़ते मामले के बीच नौ वर्ष की तैयारी में जुटे लोगों ने अगर सरकार की गाइडलाइन का उल्लंघन किया तो उनके विरुद्ध कानून सम्मत कार्रवाई होगी। नौ वर्ष पर एक जनवरी को नशे की हालत में और रैश ड्राइविंग करते दो और चार पहिया वाहन चलाते पकड़े जाने पर वाहन जब्त कर लिया जाएगा। वहीं नशा पान करने वाले चालक को ऐसे मौके से पैदल ही घर जाना होगा। बता दें, रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने शुक्रवार को इस संबंध में निर्देश जारी किया है। रांची के पंद्रह निजी स्कूलों को मानवाधिकार आयोग का नोटिस। राज्य मानवाधिकार आयोग ने बच्चों के शिक्षा के अधिकार के प्रति स्वतः संज्ञान लेते हुए राजधानी रांची के पंद्रह निजी स्कूलों को नोटिस जारी किया है। नोटिस के माध्यम से आयोग ने इन नामी गिरामी स्कूलों से यह जानने की कोशिश की है कि निजी विद्यालयों में शिक्षा के अधिकार अधिनियम का अनुपालन हो रहा है या नहीं। बता दें, इन स्कूलों को नमूने के तौर पर चुना गया है। स्कूलों को जवाब देने के लिए 25 फरवरी तक का समय दिया गया है। आयोग ने स्कूलों से पूछा है कि पिछले तीन साल के भीतर उनके विद्यालय में आर्थिक रूप से कमजोर कितने बच्चे का नामांकन हुआ, साथ ही उन्हें यूनिफॉर्म, किताबें, स्टेशनरी आदि उपलब्ध कराई गई या नहीं। सभी पंद्रह विद्यालयों के प्रमुख या प्राचार्य सभी सूचनाएँ राज्य मानवाधिकार आयोग में 25 फरवरी 2022 की शाम पाँच बजे तक जमा करेंगे। झारखंड के हर घर तक पहुंचेगा नल जल योजना। झारखंड के लिए जल जीवन मिशन के तहत पंचानवे सौ चौवालीस करोड़ रुपए की योजनाएँ स्वीकृत की गई है। इन योजनाओं से राज्य के चौवालीस सौ चौबीस गाँवों में लगभग आठ लाख ग्रामीण घरों में पानी की आपूर्ति होगी। बता दें, पंद्रह अगस्त 2019 को जल जीवन मिशन के शुभारंभ के समय झारखंड में केवल तीन लाख पैंतालीस हजार ग्रामीण घरों में नल के पानी की आपूर्ति थी। कोविड नाइन्टीन महामारी और लॉकडाउन के बावजूद 28 महीने में राज्य ने 6.73 लाख घरों में नल के पानी का कनेक्शन प्रदान किया। अभी तक राज्य के उनसठ लाख ग्रामीण परिवारों में से 10 लाख को उनके घरों में नल का पानी मिल रहा है। छुट्टियों का कैलेंडर शाम में हुआ निरस्त, निदेशालय ने वापस लिया आदेश। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने माध्यमिक एवं प्लस टू स्कूलों के लिए वर्ष 2022 की छुट्टियाँ निर्धारित करते हुए कैलेंडर जारी किया था, जिसे आनन फानन में निरस्त करना पड़ा। बता दें, निदेशालय ने शुक्रवार की सुबह में अंठावन दिनों का अवकाश घोषित करते हुए कैलेंडर जारी किया था, जिस पर कई शिक्षक संघों द्वारा आपत्ति किए जाने के बाद विभाग के सचिव राजेश शर्मा के आदेश पर शाम में उसे रद्द करना पड़ा। अब इन स्कूलों में 60 दिनों के अवकाश का नया कैलेंडर जारी किया जाएगा। दरअसल विभाग ने इसी साल 2 नवंबर को जारी अधिसूचना के तहत स्कूलों की अवधि का निर्धारण किया था। इसमें स्कूलों में 60 दिनों का अवकाश घोषित किया गया था, लेकिन निदेशालय ने शुक्रवार को जारी आदेश में अंठावन दिनों का ही अवकाश घोषित कर दिया।
कोडरमा के पिकनिक स्थलों पर उमड़ेगी भीड़, सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद। नया साल 2022 का शानदार आगाज और पुराने वर्ष 2021 की विदाई को लेकर कोडरमा जिले के विभिन्न पिकनिक स्पॉटों पर शनिवार को लोगों की भीड़ उमड़ेगी। नए वर्ष का स्वागत करने के लिए लोग अपने घरों से निकलकर जंगलों और पिकनिक स्पॉटों पर पिकनिक का लुत्फ उठाएँगे। बता दें, इस उमंग के क्षण में किसी प्रकार का हुड़दंग न हो, इसके लिए जिला और पुलिस प्रशासन ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। वहीं दूसरी ओर जिले में एक बार फिर से कोरोना के बढ़ते मामले को देख सुरक्षा व्यवस्था के साथ साथ नियमों का कड़ाई से अनुपालन को लेकर भी तैयारी का दावा है। नए साल पर बाबा मंदिर में श्रद्धालुओं की उमड़ेगी भीड़, कूपन रेट पाँच सौ रुपया। नए साल पर शनिवार को बाबा मंदिर में श्रावणी मेला की तर्ज पर जलार्पण करने की व्यवस्था होगी। वहीं शीघ्र दर्शनम कूपन का रेट भी प्रति व्यक्ति पाँच सौ रुपये की दर से होगा। बता दें, कूपन लिए भक्तों को बाबा मंदिर प्रशासन भवन से प्रवेश कराने की व्यवस्था होगी। साथ ही सामान्य कतार की व्यवस्था को बीएड कॉलेज तक कतारबद्ध करने की व्यवस्था की गई है। बता दें, भीड़ की संभावना को देखते हुए बरमसिया रोड में भी प्रतिनियुक्ति की गई है। सामान्य कतार में लगने के लिए भक्तों को मानसरोवर पीपल पेड़ के पास गली से जलसार चिल्ड्रन पार्क और वहां से हदहदिया पुल होते हुए बीएड कॉलेज रास्ते के कतार में लगने की व्यवस्था है। झारखंड में गुरुवार को चार सौ बयासी नए केस मिले हैं, जबकि उनचालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में गुरुवार के आंकड़ों के अनुसार कुल संक्रमितों की संख्या तेरह सौ चौहत्तर है। भारत में शुक्रवार को सोलह हजार छह सौ सत्ताईस नए केस मिले हैं, जबकि इक्यावन सौ इक्यावन मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख दो हजार आठ सौ बयालीस है। झारखंड में बाइक स्कूटर चालकों को सस्ता पेट्रोल के लिए ऐप बना रही सरकार। राज्य के करीब इकसठ लाख से अधिक हर प्रकार के राशन कार्ड धारक प्रति माह अधिकतम 10 लीटर पेट्रोल पर प्रति लीटर पच्चीस रुपये सरकार से सब्सिडी पाने के हकदार होंगे, बशर्ते उनके पास मोटरसाइकिल या स्कूटी हो। बता दें, योजना का लाभ 26 जनवरी से उपलब्ध होगा। फायदा उठाने के लिए लाभुक को मोटरसाइकिल या स्कूटी में पेट्रोल भरवाने के बाद पर्ची लेनी होगी। इस पर्ची को सरकार की ओर से तैयार किए जा रहे ऐप पर अपलोड करने से बैंक खाते में सब्सिडी ट्रांसफर की जाएगी। बता दें, ऐप पर लाभुकों को अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन के दौरान राशन कार्ड का विवरण, आधार लिंक बैंक खाता और वाहन पंजीकरण का विवरण अपलोड करना होगा। शहीदों को श्रद्धांजलि देने सरायकेला खरसावां आएँगे सीएम हेमंत। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिले के खरसावां के शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पहली जनवरी शनिवार को खरसावां आएँगे। मुख्यमंत्री के कार्यक्रम की तैयारी पूरी कर ली गई है। बता दें, मुख्यमंत्री कार्यालय से भी इसकी आधिकारिक पुष्टि कर दी गई है। मुख्यमंत्री करीब एक बजे खरसावां आएँगे। इसके लिए खरसावां के हाई स्कूल में अस्थायी हेलीपैड बनाया गया है। इधर खरसावां के शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए केंद्रीय मंत्री सह स्थानीय सांसद अर्जुन मुंडा सुबह साढ़े आठ बजे खरसावां पहुंचेंगे।
कोडरमा में धारा 144 लागू। कोडरमा जिला में बढ़ते कोरोना संक्रमण के प्रभाव को रोकने के उद्देश्य से जिला प्रशासन सख्त कदम उठा रहा है। बता दें, डीसी के निर्देश पर जिले के सभी सार्वजनिक स्थलों पर अनुमंडल पदाधिकारी ने 31 दिसंबर 2021 की देर रात से धारा 144 लगा दी गई है। इस दौरान सभी सार्वजनिक स्थल, पार्क, रेस्टोरेंट, बार, होटल, खेल मैदान में भीड़ लगाने पर पाबंदी होगी। यह पाबंदी आगामी 2 जनवरी 2022 तक जारी रहेगी। बता दें, जारी गाइडलाइन के मुताबिक कोडरमा जिले के सार्वजनिक स्थलों के अलावा अन्य सभी स्थानों पर अधिक भीड़ भाड़ नहीं करने का निर्देश दिया गया है। महिला सहायक पुलिस की संदिग्ध मौत पर परिजनों का हंगामा। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले के गम्हरिया थाना अंतर्गत कुलूडीह में गोलमुरी थाना में पदस्थापित सहायक पुलिसकर्मी रेवा रानी मांडी 25 वर्षीय की संदेहास्पद मौत हो गई। घटना की सूचना पाकर कुलूडीह पहुँचे रेवा रानी के मायके वालों ने हत्या बताकर हंगामा शुरू कर दिया। इसकी सूचना गम्हरिया थाना को दी गई। सूचना पाकर गम्हरिया पुलिस घटनास्थल पर पहुँची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। गुमला में कानून का डर, पिछले साल की तुलना कम हुई आपराधिक घटनाएँ। गुमला जिले में साल 2020 की तुलना में 2021 में आपराधिक घटनाएँ कम हुई है, जिसकी वजह से जिले में प्राथमिकी भी कम दर्ज हुई है। गिरफ्तारी और सीजर पिछले साल की तुलना में 2021 में कम रहा। बता दें 2020 में विभिन्न थानों में कुल 1542 प्राथमिकी दर्ज हुई, जबकि 2021 में 1207 प्राथमिकी दर्ज हुई है। आपराधिक घटनाओं का जिक्र करें तो 2020 में 1509 जबकि 2021 में 1170। गिरफ्तारी का आंकड़ा भी दोनों सालों में अलग अलग रहा। 2020 में 816 जबकि 2021 में 550 गिरफ्तारी पुलिस के रिकॉर्ड में है। विधायक अंबा प्रसाद कोरोना संक्रमित। बड़कागांव विधायक अंबा प्रसाद पिछले दिनों एक बार फिर कोरोना पॉजिटिव हो गई है। बता दें, विधायक रांची चली गई है एवं क्वारंटाइन हो गई। उन्होंने अपने साथ रह रहे जनप्रतिनिधियों व कर्मियों को भी कोरोना जाँच कराने के साथ साथ होम क्वारंटाइन रहने को कहा है। इस आशय की जानकारी विधायक अंबा प्रसाद के पूर्व प्रतिनिधि संजय कुमार ने दी। जिस तरह से कोरोना तेजी से अपने पांव पसार रहा है, उसे देखते हुए इतना तो साफ है कि अब ये कम्युनिटी स्प्रेड की तरफ बढ़ गया है, क्योंकि लोग तेजी से संक्रमित हो रहे हैं। अधिवक्ताओं के लिए बार भवन में खुलेगा स्वास्थ्य केंद्र। मंत्री सिविल कोर्ट के अधिवक्ताओं के लिए नए साल में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बार भवन में चिकित्सा केंद्र खोलकर तोहफा दिया है। स्वास्थ्य केंद्र में एक डॉक्टर, एक नर्स एवं सहायक कर्मचारी बैठेंगे। बता दें, यह सुविधा पिछले दिनों बार एसोसिएशन के महासचिव संजय कुमार विद्रोही की मांग पर स्वास्थ्य मंत्री ने दिया है। शुक्रवार को मंत्री के आपत सचिव आसिफ एकराम ने पत्र के आलोक में सिविल सर्जन को जल्द ही बार भवन में अस्थायी चिकित्सा केंद्र कार्यशील करने का निर्देश दिया।
लालू प्रसाद समेत 102 आरोपियों को दर्ज करानी होगी उपस्थिति। चारा घोटाले के सबसे बड़े पैमाने में फैसला आने में एक कदम दूरी है। बता दें, तीन आरोपियों की ओर से बहस पूरी होते ही फैसले की तारीख अदालत में निर्धारित कर दी जाएगी। सीबीआई के विशेष लोक अभियोजक बीएमपी सिंह ने बताया कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद समेत मुकदमे का सामना कर रहे आरोपियों को नए साल में कोर्ट खुलते ही उपस्थिति दर्ज करानी होगी। हालाँकि अपराधियों को व्यक्तिगत उपस्थिति की जगह अपने अधिवक्ता के माध्यम से उपस्थिति दर्ज कराने की छूट है। बता दें, वर्तमान में मामले में 102 आरोपी मुकदमे का सामना कर रहे हैं। इसमें से लालू प्रसाद समेत निन्यानवे आरोपियों की ओर से बहस पूरी हो चुकी है। झारखंड थोक वस्त्र विक्रेता संघ के आह्वान का दिखा मिला जुला असर। झारखंड थोक वस्त्र विक्रेता संघ की ओर से बुलाई गई सांकेतिक हड़ताल का शुक्रवार को राजधानी में मिला जुला असर देखने को मिला। रांची के अपर बाजार स्थित थोक दुकानें जहां संघ के आह्वान पर पूरी तरह बंद रही, वहीं खुदरा दुकानों में सांकेतिक बंदी का असर नहीं दिखा। बता दें, सामान्य दिनों की तरह की दुकानदार व्यापार करते नजर आए। इसके अलावा राजधानी के मेन रोड, अपर बाजार, रातू रोड, दुरंडा व हरमू बाजार में छिटपुट दुकानें बंद रही। बता दें कि शुक्रवार को केंद्र सरकार की ओर से प्रस्तावित कपड़ा पर जीएसटी की दर पाँच फीसदी से बढ़ाकर बारह फीसदी करने के विरोध में दोपहर बारह बजे तक दुकानें बंद रखने की अपील की गई थी। कृषि मंत्री बादल ने गौशाला पहुंचकर गायों को खिलाया गुड़ चोकर। साल के अंतिम दिन शुक्रवार को कृषि एवं पशुपालन मंत्री बादल पत्रलेख हरमू रोड स्थित रांची गौशाला पहुँचे। इस दौरान उन्होंने गायों को गुड़ चोकर खिलाया। बता दें, इस दौरान सचिव अब्बू सिद्दीकी, पशुपालन निदेशक शशि प्रकाश झा एवं गौ सेवा आयोग की निबंधक अर्पणा पांडे भी मौजूद रही। मंत्री ने इसके साथ ही गौशाला परिसर का भ्रमण किया। गौशाला के साफ सफाई के और रख रखाव के लिए गौशाला प्रबंधन की प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि बीते दिनों जीव जंतु कल्याण बोर्ड की बैठक में निर्णय लिया गया है कि जो गोवंश गौशाला को पकड़ कर दिए जाते हैं उसके खुराकी के लिए पचास रुपये प्रति गोवंश छः महीने की राशि आयोग द्वारा गौशाला को आवंटित की जाती है। न्यू ईयर पार्टी में कोविड 19 गाइडलाइन उल्लंघन पर होगी कार्रवाई। नए साल के स्वागत के जश्न को लेकर रांची के होटल, रेस्तरां, क्लबों में तैयारियाँ पूरी हो गई है। बता दें, रांची वासी भी नए साल के स्वागत के लिए पूरी तरह से तैयार हैं, लेकिन 31 दिसंबर नाइट का आयोजन करने वाले आयोजकों पर कोविड 19 गाइडलाइन का उल्लंघन करना भारी पड़ सकता है। बता दें, जिला प्रशासन द्वारा कोविड 19 संबंधित दिशा निर्देशों का उल्लंघन करने पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। उपायुक्त रांची ने इस संबंध में एसडीओ सदर और एसडीओ बुड्डू को अपने अपने क्षेत्र में जाँच करने के लिए आदेश दिए। जिला प्रशासन ने यह भी कहा है कि शहर में कार्यक्रम में शामिल होने वाले लोगों के लिए कोविड 19 वैक्सीनेशन और मास्क जरूरी है।
पलामू में भीषण सड़क हादसा, धान काट कर लौट रहे तीन मजदूर की मौत, कई घायल। झारखंड के पलामू में शुक्रवार शाम भीषण सड़क हादसा हुआ। बता दें, हरिहरगंज में एनएच उनचालीस पर भीषण सड़क दुर्घटना में धान काट कर लौट रहे कई मजदूरों के कुचले गए। हादसे में तीन मजदूरों ने मौके पर ही दम तोड़ दिया, जबकि कई घायल हुए। घायलों को हरिहरगंज सीएचसी में भर्ती किया गया। बताया जा रहा है कि पीड़ित मजदूर पांकी, पाटन और लातेहार के हैं। देवघर से दो साल में 1210 साइबर अपराधी गिरफ्तार। झारखंड के देवघर जिले से पुलिस ने पिछले दो साल में 1210 साइबर अपराधी गिरफ्तार किए हैं और उनके पास से इक्यावन लाख रुपए बरामद किए गए। बता दें, देवघर के साइबर पुलिस उपाध्यक्ष सुमित प्रसाद ने पीटीआई को बताया कि साइबर अपराध के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत जनवरी 2020 से 29 दिसंबर 2021 के बीच दर्ज 210 मामलों में 1210 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है, जिनसे पुलिस ने कुल नकद इक्यावन लाख तीस हजार पाँच सौ सत्तर रुपये बरामद किए हैं। कोडरमा सदर अस्पताल का ओटी बंद, तिरसठ नए संक्रमित मिले। कोडरमा सदर अस्पताल के ओटी में कार्यरत विभिन्न पदों के कर्मियों के कोरोना पॉजिटिव हो जाने के बाद अगले आदेश तक ओटी को बंद कर दिया गया है। वहीं जिले में शुक्रवार को पाँच स्वास्थ्य कर्मी सहित तिरसठ नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। बता दें, इस दौरान एसपी की कोरोना रिपोर्ट दोबारा पॉजिटिव आई है। वर्तमान में कोडरमा जिले में एक्टिव केस बढ़कर तीन सौ चौवालीस हो गई है। गोड्डा में चार संक्रमित मिले, प्रशासन चौकस। साल के अंतिम दिन शुक्रवार को गोड्डा जिले में चार कोरोना संक्रमित की पुष्टि हुई है। इससे प्रशासन व व्यवस्था महकमा सजग हो गया है। बता दें, संक्रमण को रोकने के लिए प्रयास शुरू करने होंगे। लोगों को गाइडलाइन का पालन कराने के लिए चौकसी बढ़ा दी गई है। जिस तरह पिछले कुछ दिनों से ओमिक्रॉन का खतरा बढ़ रहा है, इसे कयास लगाया जा रहा था कि जिला भी इससे अछूता नहीं रहेगा और वही हुआ। बता दें, अगर लापरवाही हुई तो यह जिला प्रशासन के लिए मुसीबत बन सकती है। ऐसे में नए साल के पहले दिन से ही जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन को ठोस कदम उठाने होंगे। धन्यवाद। आवश्यक सूचना, नए साल में लोग अपने घरों से बाहर जाकर पिकनिक क्यों मनाते हैं, इसका कोई ठोस वजह बताने वाले को Jharkhandi News टीम की तरफ से विशेष उपहार दिया जाएगा। तो कमेंट बॉक्स में अपना जवाब तुरंत टाइप करें और हमें अपना सुझाव अवश्य भेजें। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.